Hi friends, welcome again to my YouTube channel Movie Time. दोस्तों, वैसे तो मिथुन चक्रवर्ती की पर्सनल लाइफ और उनके रोमांटिक अंदाज के बारे में आपने बहुत कुछ सुन रखा होगा। शादीशुदा होने के बावजूद भी Bollywood की कई खूबसूरत एक्ट्रेसेस के साथ उनके अफेयर के किस्से हम लोग सुनते चले ही आए हैं। और फिर भला क्यों न हो, उनके जैसे लुक और स्मार्टनेस को देखकर लड़कियां उनकी दीवानी हो जाती थी। खास करके फिल्म प्यार झुकता नहीं के बाद उनकी फीमेल फॉलोइंग काफी बढ़ गई थी। लेकिन दोस्तों, आज की वीडियो में मैं उनकी लाइफ की एक वेरी इंटरेस्टिंग स्टोरी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए गाइस, लेट्स स्टार्ट. दोस्तों, क्या आपको पता है कि अपने handsome hero mithun chakraborty Russian girls के बीच में बहुत ही ज्यादा पॉपुलर है। दरअसल मिथुन की फिल्म discodancer के बाद से ही रशिया में उनको लोग बहुत ज्यादा पसंद करने लगे थे। उनकी झीमी झीमी वाली इमेज लोगों के दिलों पर पूरी तरह से छा गई थी। आज भी रशिया में मिथुन के अनगिनत फैंस मौजूद है। और दोस्तों, आपको याद होगा कि यह 1991 में मिथुन की एक फिल्म आई थी शिकारी। इस फिल्म में मिथुन के साथ एक रशियन actress ने काम भी किया था। इस फिल्म की शूटिंग के दौरान मिथुन चक्रवर्ती का रशिया बार-बार आना-जाना होता रहता था। इसी बीच में वह एक रशियन actress से मिले। बताया जाता है कि उस actress का मिथुन चक्रवर्ती पर दिल आ गया था और वह मिथुन के पीछे दीवानों की तरह लग गई थी। लेकिन फिलहाल मिथुन उसे कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहे थे। और फिर किसी तरह से इस रशियन actress के हाथ मिथुन का नंबर लग गया था। इसके बाद वो actress बार-बार मिथुन से बात करने के लिए फोन लगाती थी, लेकिन मिथुन उसे हर बार ही अवॉइड कर देते थे। मगर फिर एक बार मिथुन ने उससे बात करने के लिए उसे डिनर पर मिलने के लिए एक होटल में बुला लिया। हालांकि तब मिथुन ने अपने कुछ फ्रेंड्स को भी इनवाइट किया था। उस होटल में वो रशियन actress भी आ गई थी। फिर जब होटल के कमरे में मिथुन उस रशियन actress के साथ थे, उसी समय वहां उनकी वाइफ योगिता बाली भी अचानक आ गई थी। मिथुन योगिता को अपने सामने देखकर हैरान थे, लेकिन योगिता ने रशियन actress और मिथुन को कमरे में एक साथ देखकर हंगामा खड़ा कर दिया था। फिर किसी तरह से मिथुन ने योगिता को समझाया और बड़ी मुश्किल से ये मामला शांत हो पाया। हालांकि ये बात तो अब तक कोई भी जान नहीं पाया है कि आफ्टर ऑल मिथुन ने उस actress को होटल में क्यों बुलाया था। तो फ्रेंड्स, ये था पूरा मामला। दोस्तों, क्या आप मिथुन के रोमांटिक स्टाइल या उनकी रोमांटिक लाइफ के बारे में कुछ बोलना चाहेंगे? कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Thank you very much.